हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे, देखिए चैप्टर हमारा वन चल रहा है, जिसमें आज की इस वीडियो में हम देखेंगे त्रिपद नामकरण पद्धति, या इसको आप त्रिनामकरण पद्धति भी कह सकते हैं। इंग्लिश में इसको हम कहते हैं Trinominol Classification. क्या कहते हैं इसको? ट्राई मतलब तीन, नॉमिनल मतलब नामकरण और क्लासिफिकेशन मतलब पद्धति या वर्गीकरण पद्धति। तो देखिए यहाँ पे आपको देखना है त्रिपद नामकरण पद्धति, यानी इसको हम कहते हैं त्रिनामकरण पद्धति। तो देखिए सबसे पहले आपको देखना है, आपको आपने इसके पहले प्रीवियस वीडियो में यदि अभी तक आप नहीं देखे हैं तो द्विनामकरण पद्धति की वीडियो हमने इसके पहले प्रोवाइड करा दी है। तो अभी तक आप यदि द्विनामकरण पद्धति द्विनामकरण पद्धति वाली जो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। तो जब आपको द्विपद नामकरण पद्धति या द्विनामकरण पद्धति समझ में आ, आ जाएगी, उसके बाद आपको त्रिपद नामकरण पद्धति जो है वो समझने में और आसानी होगी। तो देखिए यदि हम बात करते हैं त्रिपद नामकरण पद्धति की, तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, त्रिपद मतलब तीन नाम। तो देखिए त्रिपद नामकरण पद्धति में क्या होगा कि कोई भी यदि जीव है तो उसके नाम में कितने नाम होंगे? तीन नाम होंगे। तो तीन नाम होंगे, कैसे होंगे? तो देखिए कुछ जातियों की विभिन्न आबादियों में अलग-अलग वातावरण में रहने के कारणों से कुछ असमानताएं हो जाती है, तो उन्हें उपजातियां मान लेते हैं और प्रत्येक उपजाति के लिए एक नया नाम दिया जाता है तथा इसे जाति के बाद लिखा जाता है। देखिए अभी तक आप लोगों ने क्या देखा था कि द्विनामकरण पद्धति, द्विनामकरण पद्धति में आप लोगों ने क्या देखा था कि जीवों का जो नाम है उसमें दो नाम होते हैं, मतलब जो पहला नाम होता है जीव का वो वंश को दर्शाता है और जो दूसरा नाम होता है वो किसी भी जीव के जाति को दर्शाता है। तो देखिए इसके पहले आप लोगों ने देख चुका है द्विनामकरण पद्धति। अब यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्राइड क्या हो जाता है, मान लीजिए कोई भी जीव है, अब वह अलग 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 वातावरणों में यानी इन्वायरमेंट में रहने के कारण उसके बॉडी में थोड़े बहुत जो है चेंजेस आ सकते हैं, जो कि आकार की चेंजेस होते हैं, मतलब शरीर के बाह्य रंग रूप में थोड़ा बहुत अंतर आ सकता है। जैसे मान लीजिए कोई जीव यदि भारत में भी है, इसके अलावा वो मान लीजिए किसी दूसरे भी देश में पाया जा रहा है, तो वातावरण का थोड़ा बहुत इफेक्ट जो है उसके बाह्य आकार की लक्षणों पर पड़ सकता है। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है कि कुछ जातियों की कुछ प्रजातियां होती है जिनमें क्या होता है अलग-अलग स्थानों में रहने के कारण उनमें कुछ असमानताएं जो है वो पैदा हो जाती है, जिसको हम क्या मान लेते हैं, उपजाति मान लिया जाता है और इसके लिए एक अलग से नाम दिया जाता है, है ना, जिसको कि हम उपजाति मान लेते हैं। तो अब इसमें क्या हो जाएगा कि किसी भी जीव का जो नाम हो जाएगा उसमें तीन नाम हो जाएंगे। एक तो नाम होगा, जो पहला नाम होगा वो तो वंश का नाम हो जाएगा, और दूसरा जो नाम होगा वो तो जाति का होगा, और तीसरा जो है उपजाति हो जाएगी। देखिए जो पहला नाम दर्शाएगा यहाँ पे वो तो वंश का होगा, किसी वंश का नाम या कि जीनस का नाम होगा। वहीं जो दूसरा नाम दर्शाएगा वो किसी भी जाति यानी कि स्पीसीज का नाम होगा। किसका नाम होगा? जाति या स्पीसीज का। और जो तीसरा नाम होगा वो क्या आ जाएगा यहाँ पे, उपजाति आ जाएगा।
उपजाति आ जाएगा, यानी सब स्पीसीज आ जाएगी। तो सबसे पहले जो आएगी जीनस आएगा, इसके बाद स्पीसीज आएगी और इसके बाद जो है सब स्पीसीज आएगी। तो यहाँ पे आपको देखना है कि कोई भी जीवधारी है तो उसमें वातावरणों में रहने के कारण, अलग-अलग वातावरण में रहने के कारण थोड़ा बहुत असमानताएं उत्पन्न हो जाती है, जिस कारण से त्रिपद नामकरण पद्धति की आवश्यकता पड़ गई, क्योंकि वो जो थोड़ा बहुत अंतर होता है उसको दर्शाने के लिए लास्ट में उपजाति मान लिया जाता है। देखिए यहाँ पे आप एग्जाम्पल समझ सकते हैं, इसका एग्जाम्पल सबसे बढ़िया है जो घरेलू कौवा। आप लोगों ने देखा होगा कि जो कौवा होता है, जिसको आप लोग कार्बस स्प्लेडेंस इसका वैज्ञानिक नाम होता है। देखिए कौवे की यदि हम बात करते हैं तो कौवा जो होता है इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है, कार्वस स्प्लेडेंस होता है। क्या होता है, कार्वस स्प्लेडेंस होता है। बेसिकली यदि हम ओवरऑल घरेलू कौवा जो कि हमारे भारत में देखने को मिलता है, यह भारत के अलावा श्रीलंका, वर्मा यानी इसका पुराना नाम म्यांमार था, और इसके और इसमें एक और क्या यहाँ पे दिया गया है, पाकिस्तान। तो देखिए पाकिस्तान हो गया, श्रीलंका और वर्मा। तो भारत के अलावा यह कौवा जो है तो श्रीलंका, बर्मा और पाकिस्तान में भी पाया जाता है तथा इन सभी जगह के कौवे आकार के लक्षणों में एक दूसरे से भिन्न होते हैं, इसी कारण इसे उपजातियों में पृथक कर दिया जाता है। देखिए जो भारत में पाए जाने वाले कौवा हैं, इसके अलावा जो श्रीलंका में पाए जाने वाले कौवा हैं वह म्यांमार यानी कि वर्मा में पाए जाने वाले कौवा हैं। इसके अलावा जो पाकिस्तानी कौवा है, इनमें अलग-अलग चूंकि वातावरण है, अलग-अलग देशों का वातावरण में थोड़ा बहुत तो चेंजेस होता ही है, जिस कारण से इनके आकार के लक्षणों में थोड़ा बहुत अंतर आ जाता है, जिस कारण से इन अंतरों को दर्शाने के लिए एक अलग से उपजाति जो है मान ली जाती है और इनको उपजातियों में भी बांट दिया जाता है। चलिए यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं हम भारतीय कौवे की। तो देखिए जो भारत में पाया जाने वाले कौवा होता है उसका वैज्ञानिक नाम होता है कार्वस स्प्लेडेंस। तो कार्वस स्प्लेडेंस तो सब में रहेगा क्योंकि वैज्ञानिक नाम तो कार्वस स्प्लेडेंस ही होता है। तो आप देख सकते हैं जो भारतीय कौवा है उसका भी वैज्ञानिक नाम कार्वस स्प्लेडेंस है, जो श्रीलंकाई कौवा है उसका भी वैज्ञानिक नाम तो वही होगा, क्योंकि वैज्ञानिक नाम तो किसी भी जीवधारी का एक ही होता है, चाहे वो किसी भी देश में पाया जाए वो जीव, तो उसका वैज्ञानिक नामकरण तो एक ही होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए अलग-अलग जगहों में रहने के कारण जो अंतर आ जाता है ना, उस अंतर को व्यक्त करने के लिए उपजाति से दर्शाया जाता है। तो जैसे भारतीय कौवे की यदि हम बात करते हैं तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या है, कार्वस स्प्लेडेंस, और फिर इसमें एक और स्प्लेडेंस जुड़ गया। ये स्प्लेडेंस जो है उपजाति को दर्शा रहा है। ये वाला स्प्लेडेंस क्या है, जाति है किसी भी कौवे की, लेकिन ये वाला जो स्प्लेडेंस एक्स्ट्रा जुड़ गया है ये क्या दर्शाता है, ये उपजाति को दर्शा रहा है। वहीं यदि हम बात करते हैं श्रीलंका में पाए जाने वाले कौवे की, तो वैज्ञानिक नाम तो उसका भी सेम रहेगा, जैसे कि भारत की भारतीय कौवे का वैज्ञानिक नाम है तो कार्वस स्प्लेडेंस तो वैज्ञानिक नाम श्रीलंका के कौवे का भी होगा, क्योंकि कोई भी जीव या पौधा है उसका वैज्ञानिक नाम तो एक ही होगा। तो जाहिर सी बात है कि वंश का नाम और जाति का नाम, चूंकि वैज्ञानिक नामकरण में दो ही नाम होते हैं, एक तो होता है वंश का नाम और दूसरा जाति का नाम। तो वंश का नाम और जाति का नाम तो हर एक कौवे में वही रहेगा, लेकिन उपजाति जो होती है, चूंकि उपजाति अलग-अलग स्थानों में रहने के कारण अलग-अलग प्रकार की हो जाती है, आकार के लक्षण जो है अलग अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब जो श्रीलंका वाला कौवा है, श्रीलंका के कौवे का जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि उसकी उपजाति कौन सी है, यहाँ पे प्रोटेलैगस है। क्या है? एक प्रोटेगैलस है। ये किसकी उपजाति है? श्रीलंका के कौवे की उपजाति है। वहीं जो बर्मा में पाया जाने वाला कौवा है उसका वैज्ञानिक नाम तो उसका भी कार्वस स्प्लेडेंसी होगा, लेकिन यहाँ पे जो आइसोलेंस लिखा है ना, आइसोलेंस क्या है यहाँ पे इसकी उपजाति है। तो तीनों चीजों में आपको समझ में आ गया होगा, जो पहला नाम होता है वो तो जीनस का नाम होगा यानी वंश का नाम होगा। दूसरा नाम किसी भी जीव के, यहाँ पे ये जो दूसरा नाम ये किसका नाम है, कौवे की जाति है, और ये तीसरी क्या है, उपजाति। तो कुल मिलाकर के इस त्रिनामकरण पद्धति में जो जीवों का नाम होता है वो तीन नामों से मिलकर बना होता है, जिसमें पहला नाम वंश को दर्शाएगा, दूसरा नाम किसी भी जीव के जाति को दर्शाएगा और तीसरा नाम किसी भी जीव की उपजाति को दर्शाएगा। तो कुल मिलाकर के दोस्तों आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि त्रिपद नामकरण पद्धति में, या इसको आप त्रिनामकरण पद्धति भी आपसे पेपर में पूछा जा सकता है, त्रिपद ना लिख करके आपको क्या दे सकता है, त्रिनामकरण पद्धति दे सकता है। तो यहाँ पे आप त्रिपद की जगह में त्रिनामकरण पद्धति भी कर सकते हैं। तो आपको पेपर में आता है कि त्रिनामकरण पद्धति को दर्शाइए या त्रिनामकरण पद्धति को समझाइए। तो देखिए यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझ में आ भी गया होगा। अब देखिए यहाँ पे आपको यह चीज भी समझ में आ गई होगी कि चूंकि किसी भी जीव के इसमें तीन नाम हो जाते हैं, पहला नाम वंश को दर्शाता है, दूसरा नाम जाति को और तीसरा उपजाति को। तो इस प्रकार से कुल मिला के जीवों के तीन नाम हो जाते हैं, जिस कारण से इसको हम क्या कहते हैं, त्रिपद नामकरण पद्धति कहते हैं, यानी कि Trinominol Classification कहते हैं। तो कुल मिला के दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।